Hello and welcome friends, Microsoft SQL Server सिखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Microsoft SQL Server की यहाँ पर ये Microsoft SQL Server open है, अगर आपको कोई भी database बनाना है तो generally हम क्या करते थे यहाँ से जाते थे राइट क्लिक करते थे और new database पर चले जाते थे एक window ऐसी open होती थी जैसे open होई है और यहाँ से नाम दे करके और okay कर देते थे तो हमारा database बन जाता था लेकिन आज के इस वीडियो में हम जो कुछ करेंगे with the help of query करेंगे यानि query के ही मदद से हम database pre-design करेंगे तो यहाँ पर अभी हमें जाना है यह देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से करके हम जाते थे लेकिन अभी आज के इस वीडियो में यहाँ से हम नहीं जाएंगे हम क्या करेंगे new query बनाते हैं तो यह आ गया और यहाँ पर लिखेंगे create database क्या लिखेंगे create database किस तरीके से लिखना है create database और database का नाम यहाँ पर देना है चिक है database का क्या देना है नाम देना है तो student d कर देता हूँ student d यानि student के database की बात कर रहे हैं और यहाँ semi-colon लगा करके terminate करना है terminate कर दिया execute करवा देते हैं यानि यह execute भी हो गया क्योंकि यह यहां लिखा हुआ आ रहा है, commands completed successfully, ओके, तो यह execute हो चुका है, अब हम क्या करते हैं, यहां पर double click करते हैं, जैसे double click करेंगे, जैसे double click करेंगे, तो यहां पर data is हमारा दिख नहीं रहा है, इसको refresh कर लेते हैं, जैसे refresh करेंगे, तो student d नाम से जो data बिस बनाया, वो आपको टेबल लिखेंगे, यहां पर table बनाने के लिए और table का नाम देंगे, तो student t दे देते हैं, इस बार, t यानि टेबल, और यहां पर student का roll number आएगा, तो यह लिखा roll underscore number, ठीक है, यह लिख दिया roll number, अब इसको रखेंगे, int data type, integer data type, कॉमा देंगे, ठीक है, अगर इसको primary की बन सकते हैं, यहां पर लिखता हूँ, name of student, तो यह लिखा name underscore of, underscore student, underscore लगाईएगा, इस से आपको असानी होगी, ठीक है, और यहां पर रख देते हैं, टेक्स्टर data type, यह टेक्स्टर रख दिया, फिर comma देते हैं, फिर enter करके नीचे आते हैं, यहां पर age की बात कर लेते हैं, त advance completed successfully, देख सकते हैं, अब यहां पर क्या करना है, double click करना, जैसे double click करते हैं, तो यहां tables measure आता है, तो table पर double click कर दीजे, तो आपका table बन गया, नीचे देखिए, आपका database तयार हो गया, dbu.student p लिखा हुआ रहा है, तो इसी पर हम right click करते हैं, और edit top 200 rows पे click कर देते हैं, तो यहां पर देखेंगे, तो एक नई window open होगी, अब यहां पर देखेंगे, कि आपने roll number दिया था, तो यहां पर roll number आ रहा है, name of student दिया था, तो name of student आ रहा है, तो यहां पर roll number आप enter करते हैं, यहां पर roll number आप enter करते हैं, यहां पर roll number आप enter करते हैं, यहां पर राम लिख दिय तरीके से आपको यह एंटर करवाना है, उम्मीद करता हूं कि बात समझ ना रही होगी, ठीक है, तो इसी तरीके से आपको यह करना है, तो इसे प्रैक्टिकल करिएका और मुझे बताईएगा कहीं दिक्कत हो रही हो तो, ठीक है, ओके, ठेंकिय।